हिंदी जी के क्विज दुनिया की सबसे उंची इमारत कौन सी है? Options A. कुतुब मिनार B. ताज महल C. बुर्ज खलीफा D. एफिल टावर सही जवाब है C. बुर्ज खलीफा दुनिया में सबसे ज्यादा मारे जाने वाला जी कौन सा है? Options A. चूहा B. मुर्गा C. बुक्वी D. गाए सही जवाब है B. मुर्गा किस पेड़ के नीचे सोने से इंसान मर जाता है? Options A. नीम B. पीपल C. बरगत D. आम सही जवाब A. नीम किस चीब के जीब में दाथ होता है? Options A. मेंडक B. घौंगा C. छिपकली D. साब सही जवाब B. घौंगा कौन सा पत्थर है जो पानी में नहीं दूपता है? Options A. संग मरमर हीरा B. बलुआ पत्थर C. ग्रिनाइट पत्थर D. यूमिस स्टोन सही जवाब D. प्यूमिस स्टोन भारत में कुरोना का पहला ठीका किसे लगा था? Options A. राहुल गांधी B. अजे सिंग C. सागर मल होत्रा D. मनीश कुमार सही जवाब D. मनीश कुमार मसालो की रानी किसे कहा जाता है? Options A. बादाम को B. इलाईची को C. किश्मिश को D. काजू को सही जवाब B. इलाईची को B. बादाम के किस राज्य में नवरात्री का पर्विटांडिया खेल कर भी मनाते हैं? Options A. गुजरात B. पश्चिम बंगाल C. महराष्टर D. राजस्थान सही जवाब A. गुजरात मनुश्य ने सबसे पहले किस जानवर को पालतु बनाया? Options A. गाए को B. हाथी को C. खुत्ता को D. भेड को सही जवाब C. कुत्ता को भारत का कौन सा शहर पानी में डूबा हुआ है? Options A. काशी B. द्वार का नगरी C. श्रीनगर D. मुंबई सही जवाब B. द्वार का नगरी किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूँगा Options A. भगर्थ सिंग B. सुभाष चंद्रबोस C. चंद्रशेकर आजाद D. महात्मा गांधी सही जवाब B. सुभाष चंद्रबोस नीबू के साथ क्या खाने से इंसान मर भी सकता है Options A. अंडा B. पपीता C. चाई D. मचली सही जवाब B. पपीता भारत का राश्ट्रेचिन क्या है? Options A. कमल B. शेर C. अशोप स्थम्भ D. चरखा सही जवाब C. अशोप स्थम्भ हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? Options A. चौदा फर्वरी B. पच्चिस दिसंबर C. चौदा सितंबर D. पाँच अगस्त सही जवाब C. चौदा सितंबर 200 रुपे के भारतिय मुद्रा पर किसका चित्र है? Options A. लाल किला B. मंगल यान C. सांची स्थू D. अलोरा गुपा सही जवाब C. सांची स्थू आग में घीग डालना मुहाबरे का सही अर्थ क्या है? Options A. आग लगाना B. भढ़काना C. परिशान करना D. डराना सही जवाब B. भढ़काना जामा मस्जित कहां स्थित है? Options A. दिल्ली में B. कानपुर में C. जैपुर में D. हैदराबाद में सही जवाब A. दिल्ली में रामायन के लिखक कौन थे? Options A. वेदव्यास B. तुलसी दास C. वालमिकी D. कभी दास सही जवाब C. वालमिकी सिखो का प्रमुक्त योहार कौन सा है? Options A. बैसाकी B. गुरुपूर्णिमा C. दिपाबली D. होली सही जवाब A. बैसाकी अगला प्रश्ण आपके लिए है गुलाब चामुन किस देश की राष्ट्रिय मिठाई है? Options A. भारत B. पाकिस्तान C. नेपाल D. बांगलादेश तो दोस्तों कमेंट करके बताईए इस सवाल का जवाब क्या होगा? और फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें शेयर करें और प्लीज चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली और भी वीडियो कि नॉटिफिकेशन्स आपको मिलती रहें प्लीज चैनल को ज़रूर लाइक करें प्लीज चैनल को ज़रूर लाइक करें